नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक बार फिर से आपके अपने YouTube चैनल पर। दोस्तों, माघ के गुप्त नवरात्रि शुरू होने जा रहे हैं, तो ये गुप्त नवरात्रि कब है, किस दिन किस माता की पूजा की जाएगी, शुभ मुहूर्त क्या है, किस विधि से आप पूजन कर सकते हैं, क्या मंत्र है, क्या महत्व है, आज की इस वीडियो में हम जानने वाले हैं। इससे पहले अगर आप लोग इस चैनल पर नए हैं और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि जैसे ही वीडियो अपलोड की जाती है उसकी नोटिफिकेशन आप लोगों को मिल सके। इस वीडियो को अंत तक जरूर देखें ताकि आप संपूर्ण जानकारी हासिल कर पाएं। इस वीडियो को अपने दोस्तों, सगे संबंधियों के साथ शेयर जरूर करें। जय माता दी। हिंदू धर्म में नवरात्रि का खास महत्व होता है। हिंदू पंचांग के अनुसार एक साल में कुल चार बार नवरात्रि आते हैं। इन चारों नवरात्रों का ही अपना एक खास महत्व भी होता है, जिनमें से दो प्रत्यक्ष नवरात्रि होती हैं जिनको हम सब धूमधाम से मनाते हैं, जो कि चैत नवरात्रि और शारदीय नवरात्रि होते हैं। इसके अलावा दो बार और नवरात्रि पड़ती हैं जिनको गुप्त नवरात्र कहा जाता है। साल में दो बार आने वाले नवरात्रों में से एक माघ माह में आने वाले गुप्त नवरात्रि हैं। इस बार माघ के माह में पड़ने वाली गुप्त नवरात्रि 2 फरवरी से है, जिसका समापन 11 फरवरी को होगा। गुप्त नवरात्र में महाविद्या की साधना की जाती है। ऐसे में आज हम आपको बताएंगे गुप्त नवरात्र की वो 10 महाविद्याओं और उन देवियों के मंत्र के बारे में भी। माँ दुर्गा के 9 रूप होते हैं जिनकी नवरात्रों में पूजा की जाती है और वो 9 रूप हैं शैलपुत्री, ब्रह्मचारिणी, चंद्रघंटा, कुष्मांडा, स्कंद माता, कात्यायनी, कालरात्रि, महागौरी, सिद्धिदात्री। चैत नवरात्र और शारदीय नवरात्र में देवी के इन 9 रूपों की पूजा की जाती है, जबकि गुप्त नवरात्र में 10 महाविद्या देवियों की पूजा की जाती है और वो महाविद्या देवी हैं तारा, त्रिपुर सुंदरी, भुवनेश्वरी, छिन्नमस्ता, काली, त्रिपुर भैरवी, धूमावती और बगलामुखी। गुप्त नवरात्र का क्या महत्व है वो जान लेते हैं। गुप्त नवरात्र तंत्र साधना, जादू टोना, वशीकरण आदि चीजों के लिए विशेष महत्व रखता है। इन 9 दिनों तक मां दुर्गा की कठिन भक्ति और तपस्या की जाती है। खासकर निशा पूजा की रात्रि में तंत्र सिद्धि की जाती है। भक्ति और सेवा से प्रसन्न होकर मां दुर्लभ और अतुल्य शक्ति का वरदान देती है, साथ ही सभी मनोरथ सिद्ध करती है।
तो आइए सबसे पहले हम जान लेते हैं गुप्त नवरात्रि के दिनों में क्या करें और क्या नहीं। मान्यता है कि नौ दिनों तक ब्रह्मचर्य नियम का पालन करें। इन दिनों तामसिक भोजन का परित्याग करें, यानी कि मांस, मछली, अंडा ना खाएं और प्याज लहसुन से भी परहेज करें। ज्योतिष अनुसार कुश की चटाई पर सैया रखें। गुप्त नवरात्र में पीले या लाल रंग के वस्त्र धारण करें। निर्जला या फलाहार उपवास करें। सच्चे मन से मां पूजा की उपासना करें। इन दिनों में लहसुन प्याज के सेवन से परहेज करें। माता पिता की सेवा और आदर सत्कार करें। दो फरवरी को घट स्थापना की जाएगी। पहला और दूसरा नवरात्रा एक ही दिन दो फरवरी को है, तो इस दिन मां शैलपुत्री और ब्रह्मचारिणी की पूजा की जाएगी। तीन फरवरी को तृतीया, इस दिन मां दुर्गा के चंद्रघटा स्वरूप की पूजा की जाएगी। चार फरवरी को चतुर्थी यानी कि कुष्मांडा स्वरूप की पूजा की जाएगी। पांच फरवरी को दुर्गा के स्कंद माता स्वरूप की पूजा होगी। छह फरवरी को षष्ठी है और इस दिन मां दुर्गा के कात्यायनी स्वरूप की पूजा होगी। छह फरवरी को सप्तमी भी है, तो इस दिन सात फरवरी को सप्तमी, तो इस दिन कात्यायनी काली स्वरूप की पूजा होगी। आठ फरवरी को अष्टमी महागौरी स्वरूप और नौ फरवरी को नवमी को सिद्धरात्रि स्वरूप की पूजा की जाएगी। व्रत विधि पर ध्यान दें तो चैत और शारदीय नवरात्रों की तरह गुप्त नवरात्र में भी देवी पूजा के प्रथम दिन कलश की स्थापना की जाती है और पूरे नौ दिनों तक सुबह शाम देवी की पूजा पाठ, मंत्र जाप आदि किया जाता है। माघ मास की गुप्त नवरात्रि की साधना के लिए घट स्थापना दो फरवरी को प्रातः सात बज के नौ मिनट से आठ बज के इकतीस मिनट तक करना अत्यंत शुभ होगा। गुप्त नवरात्रि के दिन साधक को प्रातःकाल जल्दी उठकर स्नान ध्यान करके देवी दुर्गा की तस्वीर या मूर्ति को एक लाल रंग के कपड़े में रखकर लाल रंग के वस्त्र या फिर चुनरी आदि पहनाकर रखना चाहिए। इसके साथ ही एक मिट्टी के बर्तन में जौ के बीज बोना चाहिए, जिसमें प्रतिदिन उचित मात्रा में जल का छिड़काव करते रहना होता है। इसके साथ मंगल कलश में गंगा जल, सिक्का आदि डालकर उसे शुभ मुहूर्त में आम्र पल्लव और श्रीफल रखकर स्थापित करें। इसके बाद फल फूल आदि को अर्पित करते हुए देवी की विधि विधान से प्रतिदिन पूजा करें। इसके बाद अष्टमी या नवमी के दिन देवी की पूजा के बाद नौ कन्याओं का पूजन करें और उन्हें पूड़ी, चना, हलवा आदि का प्रसाद खिलाकर कुछ दक्षिणा देकर विदा करें। इसके बाद गुप्त नवरात्र के आखिरी दिन देवी दुर्गा की पूजा के पश्चात देवी दुर्गा की आरती गाएं और पूजा की समाप्ति के पश्चात कलश को किसी पवित्र स्थान पर विसर्जन करें।
तो आइए दोस्तों, अब जानते हैं दस महाविद्याओं के नाम। पहली महाविद्या माँ काली। तो दस महाविद्याओं में पहला रूप माँ काली का है। राक्षसों का वध करने के लिए माँ काली यह रूप धारण किया था। तांत्रिक सिद्धि प्राप्त करने के लिए माता के इस रूप की पूजा आराधना करते हैं। माता के इस रूप की पूजा आराधना भक्ति पूर्वक करने से माता बहुत ही जल्द प्रसन्न होकर सभी मनोकामनाओं को शीघ्र पूर्ण कर देती है। माँ काली को उत्तर दिशा की शक्ति भी कहा जाता है। माता काली का बीज मंत्र है ओम क्रीम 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 हू हुम ह्रीम ह्रीम दक्षिणे कालिके क्रीम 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 हू हू ह्रीम ह्रीम स्वाहा। दूसरी माँ तारा। तारा माता की पूजा आराधना करने से आर्थिक उन्नति और मोक्ष की प्राप्ति होती है। शास्त्रों के अनुसार महर्षि वशिष्ठ ने तारा माता की आराधना सबसे पहले की थी। तारा माता तांत्रिकों की मुख्य देवी मानी जाती है और तारा माता का बीज मंत्र है ओम हनीम स्त्रीम हुम फट। तीसरा है त्रिपुर सुंदरी माता। त्रिपुर सुंदरी माता को राज राजेश्वरी या ललिता के नाम से भी पुकारा जाता है। माता का मंदिर त्रिपुरा में स्थित है। इन माता की चार भुजा और तीन नेत्र हैं। शास्त्र के अनुसार इसी स्थान पर देवी सती के धारण किए गए वस्त्र गिरे थे। त्रिपुर सुंदरा सुंदरी माता का बीज मंत्र है एम हनीम श्रीम त्रिपुर सुंदरी नमः। चौथा है भुवनेश्वरी माता। शास्त्र के अनुसार त्रिपुरा भुवनेश्वरी माता की पूजा आराधना करने से पुत्र की प्राप्ति होती है। इस माता को शताक्षी और शाकंभरी नाम से भी जाना जाता है। इस महाविद्या की पूजा आराधना भक्ति पूर्वक करने से सूर्य के समान तेज ऊर्जा और मान सम्मान प्राप्त होता है। भुवनेश्वरी माता का बीज मंत्र है एम ह्रीम श्रीम नमः। पांचवा है छिन्नमस्ता माता। इस स्वरूप में देवी माता का सिर कटा हुआ है और धड़ से रक्त की तीन धाराएं प्रवाहित होती हैं। इस रूप में माता गधे पर बैठी दिखाई देती हैं। माता के इस रूप में शांत मन से पूजा करने से माता शांत स्वरूप में दर्शन देती है। छिन्नमस्ता माता का बीज मंत्र है श्रीम ह्रीम क्लीम एम वज्र वैरोचनीय होम हुम फट स्वाहा। छठी माता है त्रिपुर भैरवी माता। माता के इस रूप की पूजा आराधना करने से सभी परेशानियां दूर हो जाती हैं। इस रूप में माता की चार भुजाएं और तीन नेत्र हैं। इन्हें शोषणी के नाम से भी पुकारा जाता है। त्रिपुर भैरवी माता का बीज मंत्र है ओम हनीम भैरवी क्लो हनीम स्वाहा।
धूमावती माता। धूमावती माता का कोई स्वरूप नहीं है, इसलिए इन्हें विधवा माता का रूप कहा जाता है। धूमावती माता की आराधना करने से व्यक्ति में आत्मबल प्रबल होता है और ऋग्वेद में इन्हें सूत्रा नाम दिया गया है। धूम्रावती माता का बीज मंत्र है ओम धूम धूम धूमावती दिव्य स्वाहा। अगली माता है आठवीं माता बगलामुखी माता। माता के इस रूप की पूजा आराधना करने से युद्ध में विजय की प्राप्ति होती है और शत्रुओं का नाश होता है। शास्त्र के महाभारत में भगवान श्री कृष्ण और अर्जुन ने भी युद्ध प्रारंभ करने से पहले बगलामुखी माता की पूजा आराधना की थी। माता की पूजा करने की वजह से उन्हें युद्ध में विजय की प्राप्ति हुई। माता की आराधना करने से शत्रु और भय से मुक्ति मिलती है। बगलामुखी मुखी माता का बीज मंत्र है ओम हनीम बगुलामुखी दिव्य हनीम ओम नमः। नौवीं माता है मातंगी माता। मातंगी माता की पूजा आराधना करने से व्यक्ति का गृहस्थ जीवन सुखमय और सफल बनता है। मतंग भगवान शिव का भी नाम है। मातंगी माता की पूजा आराधना सिद्धि प्राप्त करवाता है। मातंगी माता का बीज मंत्र है ओम हनीम एम भगवती मतंगेश्वरी श्री स्वाहा। दसवां नाम है कमला माता का। कमला माता को लक्ष्मी के नाम से भी जाना जाता है। शास्त्र के अनुसार समुद्र मंथन के दौरान कमला माता की उत्पत्ति हुई थी। कमल माता की पूजा आराधना करने से व्यक्ति धनवान और बुद्धिमान बनता है। कमला माता का बीज मंत्र है ओम हनीम अष्ट महालक्ष्मी नमः। इस पाठ के लाभ भी जान लेते हैं। दस महाविद्या पाठ का जप करने से व्यक्ति को माता पार्वती और शिव जी की विशेष कृपा प्राप्त होती है। इस पाठ को करने से व्यक्ति को यश, समृद्धि, विजय और धन की प्राप्ति होती है। यह पाठ रोगों से मुक्ति दिलाता है। इस पाठ को करने से कुंडली जागरण, समाधि, ब्रह्म ज्ञान, सम्मोहन और मोक्ष जैसी चीजों की प्राप्ति हो जाती है। महाविद्या का पाठ करने से व्यक्ति में आत्मविश्वास, पौरुष और बल की बढ़ोतरी होती है। इस बार के नवरात्रि में क्या खास है वो भी जान लेते हैं। गुप्त नवरात्र में इस बार रवि योग व सर्वसिद्धि योग के रूप में अति विशिष्ट विशिष्ट मुहूर्त आ रही हैं। दरअसल यह उन लोगों के लिए खास है जो नया काम शुरू करना चाहते हैं, चाहे घर खरीदना हो या भूमि पूजन करनी हो, गाड़ी खरीदनी हो, इस दौरान सभी शुभ काम कर सकते हैं। इस दौरान खरीदारी या निवेश लाभकारी होगा। इस दौरान बसंत पंचमी और नर्मदा जयंती जैसे महापर्व भी आ रहे हैं। इसी वजह से यह गुप्त नवरात्रि और भी खास बन गई हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हमने आपको संपूर्ण जानकारी देने की कोशिश की है। तो उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। इस वीडियो को अपने सगे संबंधियों दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें। साथ ही इसी तरीके से भारतीय संस्कृति से जुड़े 30 पर्व त्योहार की जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब भी करें। जय माता दी।